हॉस्पिटल, फिर से हॉस्पिटल, क्या करेंगे, तबीयत सही नहीं है तो हॉस्पिटल तो आना पड़ेगा। तो आज फिर से आ चुकी हूँ मैं हॉस्पिटल में और लाहौल बला कुव्वत, लाहौल बला कुव्वत। और आज मैं मेरे बेटे के साथ में हॉस्पिटल आई हूँ और यहाँ बाजू पे डॉक्टर साहब आज अजू तक आए नहीं हैं। आए थे डॉक्टर साहब, लेकिन मैं, हम लोग आए वहाँ तक ये चले गए थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. तो बस मैं और मेरा बेटा कब से के इंतज़ार कर रहे हैं कि डॉक्टर साहब आवे और बस हम जल्दी से दवाई ले लेवे, क्योंकि मेरी दाढ़ में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा था। तो डॉक्टर साहब तो नहीं आए, बिना डॉक्टर के बताए मैंने कंपाउंडर के पास से दवाई ले ली है। और अब बेटा बोलता है कि चलो बहुत हो गया, अब मैं कंटाल गया हूँ। तो मेरा बेटा कंटाल बहुत जल्दी जाता है। तो बस मैंने कंपाउंडर से पूछ के दवाई ले ली है। मैंने सोच, मैंने उनको बोला कि भाई इतनी दवा दे दे कि मेरी दाढ़ का दुखावा अच्छा हो जावे, तो उन्होंने दे दी। अल्लाह उनका भला करे। और बस यहाँ बाजू पे मेरा बेटा जी आ चुके हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम आज की वीडियो में शेयर करेंगे रमज़ान प्रिपरेशन। इंशाअल्लाह रमज़ान की प्रिपरेशन किस तरह से करती हूँ मैं, वो भी आज की वीडियो में दिखाऊंगी। उससे पहले बस यहाँ बाजू पे छोटा सा काम था हमारा, यानी रहमत भाभी का, तो हम लोग यहाँ बाजू पे रहमत भाभी के घर आ चुके हैं, बाबू भाई के घर। तो अल्हम्दुलिल्लाह इनका खूबसूरत प्यारा सा घर और ये डेकोरेट, ये छोटा सा मेरे को बहुत ही अच्छा लगा, तो मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह बहुत ही खूबसूरत है, माशाअल्लाह माशाअल्लाह।
रहमत भाभी के घर आ गए। अरे अब ये तो वहाँ का है गाने अपने कन्याकुमारी का।
हाँ अपने गए थे
<laughs> तो कन्याकुमारी में तुम भी थे ने?
बहुत
हाँ, कन्याकुमारी में साथ में।
કાજુ ઇન્હોને તો ખોલે તો ખબર પડેલી.
क्या?
इन्होंने तो हिम्मत करेली काजू खोलने की तो खबर पड़ेली कि सड़ेले काजू।
हाँ, सड़ेले काजू निकले थे।
बात तो गई थी बालकनी बहुत अच्छी है।
उसके बाद कन्याकुमारी बहुत जबरदस्त है, अच्छा लगता है।
ये बालकनी भी अपने ये इस यहाँ का पलंग उन्होंने अंदर पलंग यहाँ का पलंग अंदर ले लिया।
कर्टन यहाँ भी बहुत अच्छे तुमने लगा है, यानी यहाँ यहाँ भी पलंग रखती है। अच्छा है, अच्छा है।
हाँ बेटी आती है ना।
मशीन रोज लेती, कबाड़ भी बहुत अच्छा है।
भी सके।
अच्छा, यहाँ भी रूम है, तीन तीन
ये भी रूम है ना, तीन रूम है ना।
तीन बेडरूम है।
हाँ
अच्छा है, कपड़े भी इस पे ही सुखोते।
हाँ कपड़े इस- मतलब चौमासे में।
माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुभान अल्लाह। तो कितना खूबसूरत किचन है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये डाइनिंग एरिया भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छा है। तो बस कॉफ़ी पीते हैं और कॉफ़ी पी के चलते हैं
क्या मस्त वातावरण है यहाँ बाजू का।
रमज़ान प्रेप की तरफ। अल्हम्दुलिल्लाह प्रिपरेशन स्टार्ट कर दिए। रमज़ान में सबसे पहले शॉपिंग कर लेनी है, क्योंकि रोज़ा रख के शॉपिंग करना सबसे बड़ा टास्ट होता है और रोज़ा रखने का, और इस बार इतनी ज़्यादा धूप धूप है ने तो हमने सोचा कि पहले से शॉपिंग कर लेते हैं, क्योंकि रमज़ान में रोज़ा रख के शॉपिंग करना बहुत ही मुश्किल होता है। इस वजह से मैं और मेरा बेटा हम दोनों यहाँ बाजू पे आ चुके हैं और यहाँ बाजू पे एक से एक कलेक्शन है। मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, ये शॉप बहुत ही अच्छी है। अगर आप लोग बड़ौदा में रहते हो, बड़ौदे वाले हो तो एक बार ये शॉप पे ज़रूर से विजिट करना। तो आप देख सकते हो मेरे बेटे का कितना खूबसूरत ये क्या बोलते हैं, लहंगे जब्बे के ऊपर कोटी है। तो ये क्या क्या परचेज़ करेंगे अभी हमने डिसाइड नहीं करा है, बस अभी ट्रायल कर रहे हैं बेटा, हर एक चीज़ देख रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बेटे को और मेरे को हर चीज़ यानी अच्छी है यहाँ बाजू पे। रीज़नेबल प्राइस भी बहुत ज़्यादा नहीं है, बिल्कुल रीज़नेबल प्राइस में हर एक वैरायटी यहाँ पे अवेलेबल है। तो अगर आप लोग भी बड़ौदा में रहते हो और अच्छी शॉप ढूंढ रहे हो तो प्लीज़ यहाँ बाजू पे ज़रूर से विजिट करना मेरे कहने पर। और ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, यहाँ पे हमने पैसा पे किया है और कपड़े लिए हैं और ये शॉप वालों ने हमको नहीं बुलाए थे, हम ही इनकी शॉप को ढूंढते ढूंढते गए हैं। और गए साल भी हमने इन्हीं की शॉप पे से मेरे बच्चे बेटे के लिए और मेरे हबी के लिए जब्बा लहंगे लिए थे, बहुत ही अच्छे निकले। अभी तक वो ऐसे नहीं ऐसे ही है, कपड़ा भी बहुत अच्छा है, मटेरियल बहुत अच्छा है। तो बस हमने आज भी इस बार भी सोचा कि जहाँ से गए बार हमने ईद के लिए लिए थे वहीं से इस बार भी लेने हैं, लेकिन इससे पहले इससे पहले शॉपिंग कंप्लीट कर लेनी है ताकि आप लोगों को रमज़ान में रोज़ा रख के ने आपको बाहर जाना ना पड़े। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमने यहाँ पे शॉपिंग होती हमारी कंप्लीट।
अल्लाह हाफिज़ दुआओं में याद हाँ अल्लाह हाफिज़ सर शुक्रिया। चलो तो हमने यहाँ से शॉपिंग कर ली।
अल्हम्दुलिल्लाह मेरे अल्लाह तेरा शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि मेरे अल्लाह ने रमज़ान के पहले हमारी शॉपिंग करा दी। और ये कहाँ से लिया है, आप लोग अगर आना चाहते हो तो मैं यहाँ का बोर्ड भी दिखा देती हूँ, तो आप लोग यहाँ पे आ सकते हो। तो रुको, देख सकते हो। तो बस ये अलकापुरी में है, तो आप जब भी आना चाहो आ सकते हो। अगर आपको ना समझ पड़े तो मेरे को कमेंट करना, मैं आपको पूरा एड्रेस प्रॉपर देने की कोशिश करूँगी। तो बस आज की मेरी ये छोटी सी वीडियो रमज़ान प्रेप की आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर से बताना। तो यहाँ बाजू अलकापुरी का एरिया है, मैं आप लोगों को दिखाने की कोशिश कर रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह। तो बस हम लोग आ चुके हैं फिर शॉपिंग करने के बाद पूरा दिन हमारा फिरने में गया है। तो अभी आज हम आ चुके हैं मामू जान के घर, मेरे मामा के घर आए। तो मेरी मुमानी जान ने चाय, कॉफ़ी सब कुछ पिलाया, फिर भी उनको अच्छा नहीं लगा। तो फिर से मेरी मुमानी जान ने ये पफ मंगाए, इतने यमी, इतने ज़बरदस्त थे ना, तो कि मैं क्या बोलूँ। तो आज की वीडियो यहीं तक थी। अल्लाह हाफिज़, फिर मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। मैं पहले ये खूबसूरत गर्मा गर्म पफ खाती हूँ। इंशाअल्लाह दूसरी वीडियो में फिर मिलूँगी नए अंदाज में नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। खूब सारी दुआओं में याद। अल्लाह हाफिज़।